हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका इस वीडियो में। मैं आपको बताऊंगा एग्जैक्टली कैसे digital painting करना है, किस तरह से आप शुरू कर सकते हो और किस तरह से आप अपने पेंटिंग्स को और भी बेहतर कर सकते हो। इससे पहले कि मैं ये वीडियो शुरू करूं, आप प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आगे भी आपको ऐसे ही अच्छे वीडियोस देखने को मिले, और साथ ही बेल आइकन पे भी क्लिक कर दीजिए जिससे आप मेरी कोई भी वीडियो मिस ना करें। और दोस्तों, एक वीडियो को बनाने में काफ़ी समय और मेहनत लगता है, सो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, इससे मुझे आगे और भी अच्छे वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलेगा। इस पेंटिंग को बनाने में मैंने कोई ट्रिक्स नहीं यूज़ किया, सिर्फ दो ब्रशेस का यूज़ किया पूरे पेंटिंग को बनाने के लिए। एक मेरा पर्सनल कस्टमाइज्ड ब्रश और दूसरा photoshop का सॉफ्ट राउंड ब्रश। सबसे पहले आपको एक रफ स्केच ड्रॉ करना है, जो भी आप पेंट करना चाहते हो उसके लिए, जिससे आपको एक रफ आइडिया मिल जाए अपने ड्राइंग की, अपने पेंटिंग की। और ये बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आपका प्रोपोर्शन बिल्कुल बिगड़ जाएगा और पेंटिंग बिल्कुल आउट ऑफ शेप हो जाएगी। दोस्तों, मैं यहाँ पर प्रॉपर digital painting की बात कर रहा हूँ, ना कि स्मज पेंटिंग की। स्मज पेंटिंग बेसिकली एक फ़ोटो को एडिट करने का तरीका है स्मज टूल यूज़ करके, जो बस देखने में एक digital painting लगता है, बट अगर आप गौर से देखोगे तो आपको क्लियरली डिफरेंस दिख जाएगा। बहुत सिंपल है। काफ़ी सारे यूट्यूबर्स digital painting के नाम पे बस फोटोज़ को स्मज करके दिखा देते हैं और उसको digital painting बोलते हैं। तो मैं यहाँ पर आपको ऐसा कुछ नहीं दिखाऊंगा स्मज पेंटिंग से रिलेटेड, मैं आपको दिखाऊंगा प्रॉपर digital painting कैसे करना है। किसी भी पेंटिंग को शुरू करने से पहले आप एक बार अपने दिमाग में सोच लीजिए अच्छी तरह से कि आप इसको कैसे ड्रॉ करोगे, क्या पहले ड्रॉ करोगे, क्या बाद में ड्रॉ करोगे, कहाँ लाइट्स होगी, कहाँ शेडोज होगी। इससे आपको पता होगा कि एग्जैक्टली आपको क्या करना है और कैसे करना है। प्रॉपर प्लानिंग ज़रूरी है किसी भी काम को करने के लिए। जब आपने सोच लिया है, अपने दिमाग में अच्छे से प्लान कर लिया है कि आप कैसे इस पेंटिंग को पेंट करने वाले हो, फिर आता है कलर सिलेक्शन। बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी पेंटिंग के लिए। तो आप अच्छे से टाइम लगा के अपने कलर्स को चूज़ करें। और digital painting का ये फ़ायदा है कि आप अलग अलग कलर्स को बहुत जल्दी अपने पेंटिंग्स पर अप्लाई करके देख सकते हो कौन सा कलर बेटर लग रहा है कहाँ पर।
आपको एक अच्छा आइडिया मिल जाएगा अपने कलर्स का और इस हिसाब से आप अपने कलर्स को चूज कर सकते हो। और दोस्तों, अगर आप बिल्कुल ही बिगिनर हो और आपको कोई आइडिया नहीं है digital painting कैसे स्टार्ट करना है, बट आप करना चाहते हो, तो मेरा एक और वीडियो है जो बिल्कुल beginners के लिए है। photoshop ओपन करने से लेकर के photoshop पे digital painting कैसे शुरू करना है, वो सब कुछ मैंने उस 10 मिनट के वीडियो में अच्छे से बताया है। तो आप वो देख के सीख सकते हो कि आपको कैसे करना है। यहाँ पे आप आई बटन पे क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हो और मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिंक डाल दूंगा, तो आप वहां से भी देख सकते हो। हमेशा अपने ब्रश की ट्रांसपेरेंसी को 30 से 50 के बीच में रखना जब आप पेंटिंग करना स्टार्ट करते हो। तो ट्रांसपेरेंसी को शुरुआत में ही ज़्यादा रखने से आपको कलर हैंडल करने में मुश्किल हो सकती है एंड धीरे धीरे जैसे आप पेंटिंग की फिनिशिंग की तरफ जाते हो तो साथ साथ अपने ट्रांसपेरेंसी को बढ़ा सकते हो। स्पेशली डिटेलिंग के टाइम आप मैक्सिमम ट्रांसपेरेंसी का यूज़ करो, इससे डिटेलिंग काफ़ी अच्छी होती है। यहाँ पर photoshop में आप जब digital painting करते हो तो आपके पास एक सुपर पावर है, आप पेंटिंग को बहुत ज़्यादा जूम कर सकते हो। तो आपको जब एकदम छोटा डिटेल ऐड करना होगा अपने पेंटिंग्स में, जैसे कि आई लैशेस या फिर आई बॉल, तो आप उस पर्टिकुलर जगह को जूम करो और ध्यान रखना कि जैसे जैसे आप जूम करो अपनी ब्रश की साइज भी छोटी करते रहना। इस तरह से आप एकदम छोटे डिटेल्स को भी आसानी से पेंट कर पाओगे अपनी पेंटिंग्स में। हमेशा याद रखना, जितना ज़्यादा आप डिटेल्स ऐड करोगे अपने पेंटिंग्स में, एट the end आपकी पेंटिंग उतनी ही अच्छी होगी। बट डिटेल्स का सही जगह पर होना भी बहुत ज़रूरी है, नहीं तो वो उल्टा इफेक्ट भी कर सकती है। सो अपना समय लेके बड़े आराम से अपनी डिटेल्स को पेंट करना, कोई भी जल्दबाजी मत करना इसमें। हमेशा जब भी आप जूम करके पेंट करो तो बीच बीच में जूम आउट करके अपने पेंटिंग्स को देखो, इससे अगर कोई भी मिस्टेक होगी पेंटिंग में तो आपको आसानी से दिख जाएगा। मैं जब भी पेंट करना शुरू करता हूँ तो सबसे पहले बेसिक कलर्स जो भी है मैं उन सबको अप्लाई करता हूँ, फिर सॉफ्ट ब्रश से अच्छे से कलर्स को ब्लेंड करता हूँ एंड लास्ट में डिटेल्स ऐड करता हूँ।
आप इसको पार्ट बाय पार्ट भी कर सकते हो जैसे कि मैं करता हूँ, या फिर आप एक साथ पूरे पेंटिंग में पहले बेसिक कलर्स को अप्लाई कर सकते हो, फिर उनको ब्लेंड कर सकते हो एंड एट लास्ट आप डिटेल्स को ऐड कर सकते हो। दोनों ही तरीके में पहले बेसिक कलर्स, फिर ब्लेंडिंग और फिर डिटेल्स। ब्लेंडिंग के लिए मैं photoshop का सॉफ्ट राउंड ब्रश यूज़ करता हूँ और ट्रांसपेरेंसी लेवल को 20 से 30 के बीच में रखता हूँ। ब्लेंडिंग करते हुए आपको चीज़ों के शेप्स का बहुत ध्यान रखना है। शेडो की जगह शेडो और लाइट्स की जगह लाइट्स, नहीं तो पेंटिंग बिल्कुल फ्लैट दिखने लगेगा। और दोस्तों, एक digital painting को फिनिश करने में काफ़ी टाइम लगता है, तो बीच बीच में आप ब्रेक लो, इससे आपका माइंड तो फ्रेश हो ही जाएगा और साथ में जब आप अपने पेंटिंग को दोबारा से एक फ्रेश माइंड और व्यू के साथ देखोगे तो आप पेंटिंग में कोई भी मिस्टेक को आसानी से स्पॉट कर सकते हो जो आपने पहले नोटिस नहीं किया होगा। ये सुनने में शायद सिली या स्टूपिड लगे आपको, बट ये 100% काम करता है। किसी भी मिस्टेक को इरेजर से ठीक करने की कोशिश मत करना, नहीं तो वो और भी ज़्यादा बिगड़ जाएगा। आप ब्रश का ही यूज़ करना, जो भी कलर सही हो उसको चूज़ करें। हाँ, अगर आपकी पेंटिंग का एक बहुत बड़ा पोर्शन मिटाना हो तो आप इरेजर का यूज़ कर सकते हो। मैं बेसिकली इरेजर का यूज़ करता हूँ सिर्फ एक चीज़ करने के लिए, वो है शेप्स के आउटलाइंस को ठीक करने के लिए।
और एक लास्ट चीज़ जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है वो है प्रैक्टिस, प्रैक्टिस और प्रैक्टिस। प्रैक्टिस से ही परफेक्शन आती है। जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे आपकी पेंटिंग्स उतनी ही अच्छी होगी, इसमें कोई डाउट नहीं है। मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ। मैं 2014 से डिजिटली पेंट कर रहा हूँ, करीब 6 साल हो गए हैं। मोस्टली सब कुछ मैंने यूट्यूब वीडियोस देख के ही सीखा है। मैंने इस फील्ड में डिग्री के लिए एक मीडिया कॉलेज ज्वाइन किया था, बट आप सबको पता है इन सब प्राइवेट कॉलेजेस में क्या सिखाते हैं और क्या होता है। बस इस बात की खुशी है कि मेरे पास एक डिग्री है दिखाने के लिए। तो मुझे बहुत खुशी होगी अगर मेरा वीडियो आपको किसी भी तरह से हेल्प करे। आपको कोई भी डाउट हो इस वीडियो से रिलेटेड तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। और दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, इससे आगे और अच्छे वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलेगा मुझे।
अगर आप नए हो मेरे चैनल पे, जो कि आप हो I know, क्योंकि मेरा चैनल नया है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो और साथ ही बेल आइकन को भी क्लिक कर देना, जिससे आगे आप मेरी कोई भी वीडियो को मिस ना करो। वीडियो को पूरा देखने के लिए बिग thanks. अभी के लिए मैं चलता हूँ। Stay artistic, bye.